नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पंकज। मैं अपने चैनल Live_Alive और यूट्यूब के माध्यम से आपसे एक बात शेयर करना चाहता हूं। TOI से आज मोबाइल पर एक नोटिफिकेशन आया कि कर्नाटका के धारवाड़ मेडिकल कॉलेज के 116 स्टूडेंट्स कोविड पॉजिटिव पाए गए। आज 26/11 है, कल 25/11 थी। कल भी 66 स्टूडेंट्स कोविड पॉजिटिव पाए गए थे। टोटल हो गया 182 स्टूडेंट्स दो दिन में कोविड पॉजिटिव पाए गए। ये नोटिफिकेशन देख के मैं सहम गया। इसी साल मार्च से लेकर के मई तक हमने जो मंजर देखा, हम में से कई लोगों ने अपनों को खोया है। क्या यही मंजर हम वापस देखना अफोर्ड कर सकते हैं? कई जगह पर सेकेंडरी schools reopen हो चुके हैं, प्राइमरी स्कूल्स भी रीओपन हो चुके हैं और कई जगह रीओपन होने वाले हैं, लेकिन हमारे बच्चों को अभी तक VACCINATION नहीं लगी है। क्या हम अपने बच्चों की लाइफ रिस्क में डाल सकते हैं? आपको, मुझे, सबको पता है कि बच्चे अब ऑनलाइन क्लासेस से थक चुके हैं, वो ऑफलाइन स्टडीज़ करना चाहते हैं, स्कूल जाना चाहते हैं, कॉलेज जाना चाहते हैं। लेकिन क्या स्कूल जाना, कॉलेज जाना, ऑफलाइन स्टडीज़ करना हमारे बच्चों की लाइफ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? मैं सारे पेरेंट्स और स्कूल से अपील करना चाहता हूं, मैं भी एक पेरेंट हूं, कि जब तक 18 साल से नीचे के बच्चों की VACCINATION नहीं आ जाती तब तक स्कूल्स और कॉलेजेस रीओपन नहीं होने चाहिए। और मैं माननीय प्राइम मिनिस्टर को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि जिस तरीके से हमारी पूरी कंट्री में VACCINATION ड्राइव चली है वो काबिले तारीफ़ है। और एक छोटी सी अपील करना चाहता हूं कि जल्द से जल्द बच्चों की VACCINATION आनी चाहिए और प्रायोरिटी बेसिस पे आनी चाहिए, ताकि यही बच्चे जो हमारी कंट्री का future है, हमारे देश का भविष्य है, वो स्कूल जा सकें, ऑफलाइन स्टडीज़ कर सकें और हमारे देश का नाम रोशन कर सकें। पढ़ेगा इंडिया तोह बढेगा इंडिया। जय हिन्द, वन्दे मातरम।